Yo, what's up guys, welcome back to me3। और आज का वीडियो क्या होने वाला है आपको टाइटल से पता ऑलरेडी लग गया होगा। जिस पॉइंट के बारे में आज मैं बात करने वाला हूँ, 7 पॉइंट के बारे में, वो 7 पॉइंट ऐसे ही हम लोग जानते हैं, लेकिन मैं आप सबको इस वीडियो के माध्यम से आपको ये फिर से थोड़ा मेमोरी में ऐसे स्ट्राइक कर दूंगा। तो guys, welcome back to me3 YouTube channel. ऐसा टाइप का वीडियो शुरू करने के पीछे रीज़न क्या है या क्या मैंने सोचा है, कैसे मैंने सोचा है, आपको अगर नहीं पता, आप अगर नया देख रहे हो मेरे को कि ये बंदा कहाँ से क्या बोलना स्टार्ट कर दिया, personality development या फिर ऐसा कुछ, तो भाई आपको रीज़न नहीं मालूम, आपने मेरा पूरा वीडियो, पुराना वीडियो नहीं देखा हुआ है, आई बटन में दिया हुआ है, वहाँ जाइए, देखना शुरू कीजिए और एंजॉय कीजिए इस वीडियो को फिर। तो गाइस, ये वीडियो का टाइटल से आपको ऑलरेडी पता लग गया है कि आज मैं कौन से टॉपिक में बात करने वाला हूँ। और जैसे कि मैंने बता दिया कि 7 tips या फिर 7 पॉइंट्स आप लोग बोल सकते हो, ऐसे 7 पॉइंट के बारे में मैं आपको सबको आज बोलने वाला हूँ जो ऑलरेडी हम सबके अंदर रहता है, बट हम लोग उसको याद नहीं रखते या फिर हर रोज़ के ज़िंदगी में हम लोग उस सब चीज़ को नज़रअंदाज कर देते हैं। तो वो 7 tips अगर हम लोग ध्यान पे रख के चले अपने लाइफ पे, तो आपको एक अलग सा मज़ा आएगा लाइफ में। आपका जो personality है वो एक अलग लेवल पे जाएगा, चाहे आप कोई भी हो। मेरा जो टारगेट ऑडियंस है वो 12 साल से ऊपर का है, ऑफ कोर्स यहाँ पे 12 साल के ऊपर का ये मैक्सिमम ऑडियंस, और अगर इससे कोई नीचे भी है उन लोगों पे भी कहीं कहीं ये सूट कर जाएगा। तो चलिए ज़्यादा पहले का बकबक ना करते हुए मुद्दे पे आते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट हमको जो याद रखना पड़ेगा हमेशा के लिए, जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वैसे लोग बहुत बातों बातों में या फिर थोड़ा स्मार्ट बनने के लिए या फिर थोड़ा कुछ दिखाने के लिए, कुछ समझाने के लिए बोल देते हैं कि लुक्स का कोई ज़रूरी नहीं है, लुक्स मैटर नहीं करता हमारे लाइफ में, दिल मैटर करता है या दिमाग मैटर करता है। बट ये कहीं ना कहीं सही है, बट कहीं ना कहीं ये पूरा गलत है। हमको अगर हमारा personality थोड़ा डिस्प्ले जैस करने लायक बनाना है ना, मतलब ठीक ठाक personality बनाना है ना, तो उसके लिए लुक्स मैटर करता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं अभी सज धज के, मतलब मेकअप नहीं किया भाई लोग, बट थोड़ा नहाया, सबसे पहले नहा के बाल सेट किया थोड़ा, फिर ठीक ठाक ड्रेस पहना, फिर आपके सामने बात कर रहा हूँ। हो सकता था कि मैं ऐसे आपके सामने जो व्लॉग्स करता हूँ मैं नॉर्मली उस लुक्स में आ जाऊँ, लेकिन मैं जो सीरीज़ में स्टार्ट कर रहा हूँ आज से, ये आप लोगों के साथ साथ मैं भी अपने अंदर अपने को डेवलप करूँगा। तो इसके लिए मुझे ठीक से मेरा लुक्स मेंटेन करना पड़ेगा। एटलीस्ट आपके सामने थोड़ा सा अपने लुक्स के ऊपर ध्यान दो, अपना जो स्टाइल सेंस है उसको थोड़ा सा डेवलप करो, थोड़ा कलर सेंस को इंक्रीज करो, ठीक है। मैं स्टाइल सेंस का ये मतलब नहीं बोल रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा सजो, बहुत ज़्यादा मतलब मेकअप कर लो या फिर कुछ कलरफुल पहन लो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस टॉपिक के ऊपर मैं सेपरेट वीडियो लाऊंगा, आप लोग थोड़ा वेट कीजिए। मैं स्टाइल सेंस या फिर लुक्स को लेके यही बोलना चाहता हूँ कि लुक्स हमारे लाइफ में मैटर करता है। आप अभी अगर जो मैं बोल रहा था, अभी अगर आपके सामने कोई भी ऐसे एक नॉर्मल सा एक शर्ट पहन के आपके साथ बात करता तो शायद ही कोई मुझे सुनता और शायद ही आप में से कोई ये मानते कि शौविक जो ज्ञान दे रहा है वो खुद भी ये मान रहा है। तो सेकंड जो पॉइंट है जो आपका पर्सनालिटी लेवल को एक हाई पर्सनालिटी लेवल में लेके जाता है वो है रिस्पेक्ट। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मेरे हिसाब से यही है, रिस्पेक्ट। जो मैं 7 पॉइंट बोलने वाला हूँ ना, उसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मुझे यही लगा, क्योंकि मैं ये फील करता हूँ रिस्पेक्ट देना जानना पड़ता है तभी आपको रिस्पेक्ट मिलेगा। तो ये मैटर है, हमें अगर हमारा पर्सनालिटी को शो ठीक से करना है कि हम लोग ठीक है, हम लोग ठीक बंदा है, ठीक बंदी है, या फिर ठीक अच्छा लैंग्वेज यूज़ करूँ तो ठीक लड़का है, ठीक लड़की है, तो हमें हमेशा अपना रिस्पेक्ट लेवल हाई रखना पड़ेगा, तभी हमें भी हाई रिस्पेक्ट रिसीव होगा। आप अगर चाहते हो कि आपको सब लोग रिस्पेक्ट दे के बात करें, आपके साथ लोग रहे, आपसे लोग अट्रैक्ट हो, तो आपको इज्जत देना पड़ेगा। अभी अगर कुछ मांगो किसी से भी, ए भाई इधर आ, थोड़ा वो देना, ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है, या फिर भाई क्या आप मेरे लिए वो वहाँ से बॉटल ला सकते हो, ऐसे बोलो तो मतलब ये कोई भी हो सकता है। आप किसी भी जगह जाओ, कोई भी पोजीशन के इंसान हो या कोई भी जॉब का इंसान हो, कोई भी कैरियर का इंसान हो, या फिर जॉबलेस हो, या फिर कुछ भी हो, सबके साथ आपको अच्छा रिस्पेक्ट देके अच्छा बिहेव करके बात करना है, तभी आपको वो सेम लेवल का रिस्पेक्ट गेन होगा। तो ये पॉइंट भी आपके पर्सनालिटी को एक अलग लेवल पे लेके जाने में मदद करता है। तो तीसरा पॉइंट में अगर हम लोग झाके, वो थोड़ा डीप है, एग्जीक्यूशन, एग्जीक्यूशनिस्ट बोल सकते हैं, क्योंकि मैं इस टर्म से मैं ये समझाना चाहता हूँ, हम लोगों में ऐसे बहुत सारा इंसान है जो सोचते बहुत बड़े बड़े हैं, जो जिसका आइडिया बहुत ऊपर है, लेकिन हम लोग वो इम्प्लीमेंट नहीं करते, एग्जीक्यूट नहीं करते हमारे रियलिटी में। सो यहाँ पे जाके ना एक बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट हो जाता है हमारे पर्सनैलिटी। आप किसी को अगर बोले पता है मेरे दिमाग में ये चल रहा है, मेरा ना वो करने का मन है, मैं ये कर लूँगा वो कर लूँगा, लेकिन धीरे धीरे एक दिन आपने नहीं किया it's okay, 2 दिन आपने नहीं किया it's okay, but तीसरे दिन जब आप वो नहीं करोगे तो आपने जिस जिस इंसान को ऑलरेडी बोल चुका कि मेरे दिमाग में ये चल रहा था, मेरा आइडिया ये है, तो उन लोगों को लग जाएगा कि आप उतना इम्पोर्टेंस नहीं देते हो अपने लाइफ को, या फिर अपने पर्सनालिटी के ऊपर आप उतना ध्यान नहीं देते हो, सेल्फ ग्रूम्ड उतना नहीं हो। तो यही मुद्दा है इस टॉपिक का कि एग्जीक्यूट ठीक से करना होता है। जैसे ग्रुप डिस्कशन या फिर कोई भी ग्रुप के बारे में बात किया जाए, दोस्तों के ग्रुप में ऐसा बहुत सारा लोग होते हैं, जो मैंने ऑलरेडी बोला कि बहुत कुछ सोचते हैं, उनमें से एक दोस्त या फिर एक ग्रुप मेंबर आके बोलता है चलो ये अभी करते हैं, या फिर चलो वो उस दिन हम लोग शुरू करेंगे, और वो शुरू करते हैं, भले ही बाकी सब शुरू करे या ना करे, एग्जीक्यूट करे या ना करे, बट वो जो एक बंदा या एक मेंबर जो शुरू कर रहा है या फिर शुरू कर दिया, वो प्रूफ होता है कि he is having a high personality level. आप समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ? जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में मैंने ये सीरीज शुरू करने का जो प्रॉमिस किया था मैंने उस वीडियो में, आप लोग देख लो एक बार, तो वो उसमें मैंने कमिट किया था, उसमें मैंने बहुत बड़ा चैलेंज ले लिया मेरे अंदर, क्योंकि मेरे स्टेट से मैं पहला बंदा हूँ जो ऐसे इंफोटेनमेंट बोल सकते हो, इंफोटेनमेंट का चैनल शुरू किया। बाहर बहुत बहुत लोग हैं, ranveer allahbadia है, विवेक बिंद्रा सर है, वो लोग बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर हैं, लेकिन मैं खुद को उनके लेवल में देखना चाहता हूँ बहुत जल्द, तो इसलिए मैंने कमिट किया और मैं पहला बंदा हूँ मेरे स्टेट से जो इंफोटेनमेंट चैनल खोला है, कंटेंट भी आज से शुरू कर दिया है। तो आप उस वीडियो में जाके देखो एक बार, आई बटन में है, उसमें मैंने कमिट किया था, उसमें मैंने ऑनलाइन आपके साथ प्रॉमिस किया कि मैं अभी से रोज़ ऐसे एक दिन गैप दे दे के वीडियोस, इंफॉर्मेशन वाला वीडियोस, मतलब लाइफ को बेटर करने के लिए personality से रिलेटेड वीडियोस मैं डालूंगा एक दिन गैप दे दे के। तो आप अभी सोचो, अगर मैं आज आपके सामने ये वीडियो नहीं डालता तो ये आप एक दिन के लिए मान सकते हो, दूसरे दिन भी आप मान लेते, लेकिन तीसरे दिन आपको लग जाता ये बंदा ठग है, ये बोलता बहुत कुछ है करता नहीं। मैं ठग था, मैंने बहुत पहले सोचा था कि मैं ये करूँ, लेकिन मैं एग्जीक्यूशनिस्ट नहीं था। तो अब जाके मैं एग्जीक्यूशनिस्ट बना और आपको भी ये इंसिस्ट कर रहा हूँ कि आप भी एग्जीक्यूशनिस्ट बन जाइए। इसमें बहुत बड़ा फ़ायदा है आपको personality को ऊपर पहुंचाने के लिए, हाई personality लेवल में लेके जाने के लिए। फोर्थ पॉइंट वो है एटिकेट। आपने अगर इसका नाम पहली बार सुना तो इसका मीनिंग मैं बता देता हूँ, मैनर्स होता है। सो आपको पता है, जैसे कि सेकंड पॉइंट में या फिर थर्ड पॉइंट में मैंने बोला था रिस्पेक्ट, सेम लगभग मिलता जुलता है एटिकेट। आपके अंदर मैनर भर भर के रहना पड़ता है। आप कहीं भी जाओ आपको मैनर्स साथ में लेके जाना होता है। जैसे आप ड्रेस पहनते हो, जैसे आप आपके साथ आपका फ़ोन लेके जाते हो, आपका इंपॉर्टेंट चीज़ें लेके जाते हो, वैसे आपको ये चीज़ लेना बिल्कुल नहीं भूलना है। आपके साथ लेके जाना पड़ेगा आपका good respect, good amount of good manners. हाँ, ये अलग बात है कि आपके साथ बहुत ही ख़राब हो रहा है तो आप उसको इग्नोर कर सकते हो या फिर उससे दूर जा सकते हो, लेकिन बैड मैनर्स जितना हो सके बैड मैनर्स से आप दूर रहिए। अच्छा मैनर करेंगे तो आपको रेस्पेक्ट ज़्यादा मिलेगा, दूसरे साइड से आपको मैनर्स अच्छा मिलेगा। सो इसलिए मैनर बहुत ज़्यादा मैटर करता है। दिमाग में घुसे रहो ना, घुसा के रखो, उसको एग्जीक्यूट भी करना पड़ेगा। पांचवा पॉइंट जो आपके personality को एक अलग ही मुकाम पे लेके जा सकता है, मतलब आप इसको रख भी सकते हो, नहीं भी रख सकते हो, मैं ये इंसिस्ट नहीं करता या फिर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं ये बोलूँगा नहीं, बट ये इंपॉर्टेंट है। आप अगर कर सकते हो ना तो ये वाला पॉइंट आपको एक अलग दर्जे पे लेके जा सकता है। नॉलेज ऑफ हिस्ट्री, आपके कंट्री के बारे में, आपके दुनिया के बारे में, आपके अंदर अगर थोड़ा सा हिस्ट्री अगर है ना, मतलब ये दुनिया का हिस्ट्री का थोड़ा सा नॉलेज आपके अंदर अगर है, ऐसे टाइप का जब नॉलेज शेयर करोगे ना कोई भी ग्रुप में, कोई भी रूम पे बात कर रहे हो, तब कोई भी हिस्टोरिकल मोमेंट के बारे में आप अगर थोड़ा डिस्कस करोगे, ऑफ कोर्स अगर सामने वाला इंटरेस्टेड हो सुनने के लिए, तो आप अगर डिस्कस करोगे ये सब, तो आप ना उन लोगों की नज़र में एक अलग ही personality का इंसान बन जाओगे। तो ये आपको शॉर्ट टर्म में कुछ पता लग नहीं सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको बहुत फ़ायदे देगा। आपका खुद का नॉलेज तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, नो डाउट। जिन लोगों के साथ आप शेयर कर रहे हो ये सब नॉलेज, वो लोग आपको एक अलग ही दर्जा देगा, अलग टाइप का रिस्पेक्ट देगा। मतलब ये नॉलेज का डब्बा बोल सकते हैं। सो मजाक को साइड में रखते हो, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप मान भी सकते हो, इग्नोर भी कर सकते हो इस पॉइंट को। छठवां पॉइंट यानी कि सिक्स्थ पॉइंट, भाई ये मैं खुद एक्सपीरियंस किया, कर रहा हूँ, करता था और करता रहूँगा, मुझे पता है। और मेरा बहुत सारा दोस्त है जो ये एक्सपीरियंस कर रहा है, या फिर बाहर के बहुत ही सारे दोस्त जो लोग हैं वो लोग ये एक्सपीरियंस कर रहा है। और मुझे पता है कहीं ना कहीं आप लोग में से भी कोई यूट्यूबर हो, कोई सिंगर हो, कोई राइटर हो, कोई अच्छा ड्राइंग कर लेते हो, पेंटिंग कर लेते हो, कोई अच्छा लिख लेते हो। हॉबीज़, मैं बोलना चाहता हूँ हॉबीज़, ये जो सिक्स पॉइंट है ना, मतलब हॉबीज़ वाला पॉइंट, ये आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने वाला है भाई। मान लो ये आपको गिटार बजाना आता हो ना, आपको गाना गाना आता हो, आपको कोई भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाना आता हो, आपको कोई भी हॉबी मतलब रीडिंग अच्छे से आता हो, रिसाइटेशन अच्छे से आता हो, डांसिंग अच्छे से आता हो, कुछ भी अच्छे से आता हो, कुकिंग अच्छे से आता हो, वीडियो एडिटिंग आता हो, वीडियो शूटिंग आता हो, खुद का वीडियो बनाना आता हो जैसे मैं कर रहा हूँ, आप बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव personality वाला इंसान बन जाओगे। दिमाग पे सेट कर लो और भाई का बात मान लो, कुछ भी एक हॉबीज ढूंढ लो अपने अंदर और वो सबके सामने शो करो। शो ऑफ मत करो बट शो करो, सबको पता लगना चाहिए कि you have that hobby inside you. So ये मेरा टिप है, पर्सनल टिप है। सो आप अपने हॉबीज़ को शोकेस करो, लोगों को पता लगने दो कि भाई इसको ये करना आता है, इसको गिटार बजाना आता है। मैं खुद एक्सपीरियंस किया, मैं स्कूल लाइफ से लेकर कॉलेज लाइफ तक, वैसे तो सब कुछ ठीक है, लेकिन जब मेरे हॉबीज़ के बारे में लोगों को पता चला, they tried to be with me, या फिर मुझे भी अच्छा लगता था लोगों के साथ हॉबीज़ शेयर करना। पार्टी हो रहा है, शोविक कहाँ है, एक होता है ना आपका बंदा, आपका आप जिसके साथ बात कर रहे हो वो एक अलग टाइप का रिस्पेक्ट दे। और जो लोग इन सब का बारे में ज़्यादा समझता नहीं उन लोगों को इग्नोर करो। मेरा ये पॉलिसी है। बहुत पहले मैं लड़ता था या फिर झगड़ता था, बट अब मुझे पता लग गया, डिस्टेंस मेंटेन करो, बस प्रॉब्लम सॉल्व। तो हॉबीज़ को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दो अपने personality को एक अलग लेवल पे लेके जाने के लिए। सेवेंथ पॉइंट या फिर लास्ट पॉइंट आप कह सकते हो, लास्ट तो कुछ भी नहीं है, लेकिन मेरे इस वीडियो के लिए आपके लिए लास्ट पॉइंट है ये सातवां पॉइंट, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप देख रहे हो मैं आज खड़ा होकर आपके साथ बात कर रहा हूँ। अगर मैं वैसे ही पहला वीडियो जैसा या फिर नॉर्मली म्यूज़िक वीडियो या फिर कैसे भी मैं अगर बैठ के आपके साथ, चलो आज आप लोगों के साथ मैं 7 ऐसे tips यूज़ कर रहा हूँ, बोल रहा हूँ blah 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 personality development. अरे भाई आपको क्या लगता है ये बंदा यूट्यूब में आके me3 channel ये 3K subscriber cross कर चुका है, हम लोग के साथ बात कर रहा है, tips दे रहा है personality development का, और खुद ऐसे बैठ के ऐसे बॉडी लैंग्वेज में बात कर रहा है। ऐसा नहीं होता मेरे भाई, बॉडी लैंग्वेज को ठीक करना पड़ता है। आप जब जैसे जिनके साथ बात कर रहे हो मैच their body language. मुझे पता नहीं आप अभी सो के देख रहे हो या बैठ के देख रहे हो, मैं ये इमेजिन करके देख रहा हूँ कि आप मेरा बात बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में ले रहे हो, इंटरेस्ट लेके देख रहे हो। तो सेम here, मैं भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया एक एक दिन गैप दे के आपके सामने वीडियो लाऊंगा। So as I promised I have to do that. और कैसे मैं कर सकता हूँ? खुद के अंदर बहुत ही जोश रखना पड़ेगा। और जोश कैसे आप लोगों को समझ में आया कि ये बंदा रियली confident है? मेरा बॉडी लैंग्वेज से, मेरा बात करने के स्टाइल से, सब कुछ मिला के आपका बॉडी लैंग्वेज बनता है। हमेशा एक ओपन बॉडी लैंग्वेज मेंटेन करो अपने लाइफ पे भाई, ये भी बहुत एक अलग लेवल देता है अपने personality को। देखो मेरा यहाँ पे फैन अभी बंद है, एसी लगवाया नहीं, पसीना आ रहा है, एक बार गैप लिया था लेकिन अभी और रुका नहीं, लेकिन मैं आपसे वही जोश में बात कर रहा हूँ और मेरे बॉडी लैंग्वेज को कम नहीं कर रहा हूँ। Same body language I am using to communicate with you. So मेरा communication skill बढ़ रहा है इसके साथ। आपके लाइफ में उतार चढ़ाव आएगा ही, सबके लाइफ में है, मेरे लाइफ में भी है, but you know you have to maintain a proper body language while talking to oneself, talking to anyone. अगर कोई आपके साथ अच्छे बॉडी लैंग्वेज में बात नहीं कर रहा है तो बिलीव मी, आप अपने अच्छे बॉडी लैंग्वेज से उसका बॉडी लैंग्वेज इंस्टेंटली बदल सकते हो। लिख के ले लो अपने पेपर पे, बोलो तो कैमरा के अंदर से पेपर लाओ, मैं साइन करके देता हूँ। सो एनीवे, इतना ही था ये 7 टिप। आप अगर अपने दिमाग में, दिल पे और अपने personality में, ऑफ कोर्स अपने लाइफस्टाइल में बिठा दो ना भाई, बहुत आगे जाओगे। मतलब कैरियर वेरियर पता नहीं, लाइफ में रेस्पेक्ट मिलेगा, लोगों से रेस्पेक्ट मिलेगा। Believe me, you will be one of the attractive person in this world, in this beautiful world, in this universe. Believe me, we all are unique. You are unique, I'm unique. Everyone, each of everyone who is watching this video, they are unique. मैं आप सबको रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ फिर से, अगर आप इस चैनल में नए हो, अगर आप इस बंदे को, ये वाला फेस को पहली बार देख रहे हो, please subscribe to this channel. नीचे सब्सक्राइब का बटन है भाई, पैसा वैसा कुछ नहीं लगता, सिर्फ एक उंगली मार के या फिर कुछ भी मार सकते हो, नाखून भी मार सकते हो, मार के सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, ऑल कर देना ताकि सब नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम पहुंच जाए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, अगर अच्छा ना लगा तो प्राउडली डिसलाइक दबाना, मुझे पता है। और हाँ, मुझे ये पता है कि मैं वीडियो अपलोड करूंगा, बिना देखे एक या फिर दो डिसलाइक आ ही जाएगा। Anyway I am habituated with this, और आप भी हैबिचुएटेड हो जाओ। ज़रूरी नहीं सब आपको पसंद करेंगे या फिर आप सबको पसंद करेंगे, बट अच्छा लगा तो लाइक करो, अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक करो। क्या टॉपिक में आप वीडियो देखना चाहते हो, मेरा तो सेट किया हुआ है कुछ टॉपिक्स वीडियोस का, लेकिन आपके अंदर ऐसा कुछ टॉपिक होगा जिसके ऊपर आप वीडियोस देखना चाहते हो me3 Shouvik भाई से, सो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और मैं ट्राई करूँगा वो सब कवर करने की। ट्राई नहीं, बिल्कुल करूँगा। एक एक ऑडियंस, एक एक सब्सक्राइबर मेरे लिए जान से भी प्यारा है। और इंस्टाग्राम में मैं ये बोलना भूल जाता हूँ, प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कीजिए, वहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ आजकल मैं। हर एक अपडेट क्या कर रहा हूँ, कौन से बारे में, कौन से टॉपिक के बारे में सोच रहा हूँ, क्या अपलोड करने वाला हूँ, क्या अपलोड हो गया, कभी कभी थोड़ा फोटो भी डाल देता हूँ। आप लोग वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हो। ट्विटर पे भी आपका भाई है, फॉलोअर्स ज़्यादा नहीं है, आप लोग उसको फॉलोअर्स बढ़ा सकते हो, भरोसा है। ट्विटर पे भी फॉलो करो, लिंक सबका नीचे दिया हुआ है, आप लोग जाओ फॉलो करो, इस चैनल को सब्सक्राइब करो, फिर आराम से सो जाओ, फ्रेश होके उठो और ये जो 7 पॉइंट मैंने बताया वो अपने लाइफ पे एग्जीक्यूट करो। That's it. This is Shouvik signing off from me3. I hope you love this video. Keep smiling, be original. किसी के बातों पे ज्यादा मत आना, खुद चलते रहो अपने मर्जी से।